बिस्मिल्लाइराख्मानियाहीम, अस्रामौनेकुम व्योज, अब हम करेंगे एट का बीपार्ट, बहुत इजी सा पार्ट है, इसमें क्या करना है कि हमें कुछ डेटा दिया हो इस तरह से, कहता है कि आपने डिक्रेशन लाइन बनाने हैं, दोनों डिक्रेशन लाइन बनाने of our list, squares, line, to the following data taking y as dependent variable and x as dependent variable, show that 2 list, के लाइन's, यहां बाद में करना है. पहले हमने 2 regression lines, point करना है, इसके लिए हमने यहां यहां दोनों variables का square चाहिए and x का भी चाहिए, और यहां y यह squares पहले कर देते हैं 1 का स्केर आपको बता 1 3 का स्केर 9 4 का स्केर 16 6 का स्केर 36 8 का स्केर 64 9 का स्केर 81 11 का स्केर 121 14 का स्केर 196 आपको 20 तक टेवल जबन ही याद होना चाहिए अब यहाँ हम लोग यहाँ पर 1 का स्केर 1 2 का स्केर 4 4 का स्केर 16 फिर 4 का स्केर 16 5 का स्केर 25 यहाँ जाएगा 49 और यहाँ जाएगा 64 जिन 81 उमीद है आप लोग भी मेरे साथ साथ इसी तरह स्केर ले रहे होंगे एक्स वाई कोलम चाहिए अब यहाँ पर हमें इन कोलम को आपस में मल्टिप्लाइ करते जाना है विद्ट कैल्कुलेटर 3 टूट था 6 यहाँ जाएगा 16 यहाँ जाएगा 24 और 8 5 बार 40 9 7 बार 63 यहाँ जाएगा 11 8 था 88 और यहाँ जाएगा 14 मल्टिप्लाइगा 9 इसका मैं नहीं पता लगएगा तो हम किया क्यालकुलेटर से फूंट कर लेंगे जारा 126 ठीक है इसी तरह अब हमने next क्या करना है इनके some calculate कर लेने calculator से एक तो method है आप डारेक्ट calculate कर लें इस मख़ले लिए आपको हर column का calculate करना पड़ेगा अगर आप shortcut method यूज़ करना चाहते हैं तो वो मैंने already आप लोगों को बताया हुआ है किस तरह से आप लोगों ने करना है five का बी पार्ट देख लेना है इसी exercise का उसमें मैंने बड़ी अच्छी तरह से एक लिंक दिया उस लिंक पर क्लिक करें description के लिंक पर और यहां पहुंच जाएंगे उस वीडियो मैंने बड़ा ही briefly बताया कि किस तरह आप calculate data put करेंगे or squares and sums find करेंगे अब यहां मैं पोस्ट करके सारे values की जो sums है columns के वह calculate कर लेता हूं यह देखे बच्छों यहां मैंने सारे sums calculate कर ली हैं उमीद है आप लोगों ने भी कर लिये होंगे अगर यह मैंने किये shortcut method से अगर अभी तक आप लोगों नहीं देखा तो इसे लाजमी देख लें ठीक है अब next हमने काम क्या करना है बी और ए फाइंड करना है बी होगा हमरे पास n sigma x y minus sigma x into sigma y divided by n sigma x square minus sigma x whole square अब n हमारे पास है 8 8 values है अपने calculate कर लें है 364 minus sigma x जो के मेरे पास 56 है multiply by 40 divided by n into sigma x square जिसकी value 524 minus sigma x जो के मेरे पास 56 है इसका square अब यहां आ जाएंगे हम लोग ठीक है यहां हम आ जाएंगे इदर values पूट करके इनके find करना है हमने 8 multiply by 364 minus 56 multiply by 40 अब प्रेस एंटर करते हैं यह value आए 6,72 फिर divide प्रेस करना है फिर आपने bracket स्टार्ट कर देना है यह वाले इस वाले बटन से ठीक है और 8 multiply by 524 minus 56 इसका square अब प्रेस एंटर करता हूं तो हमरे बस value आरे पॉइंट six four मैंने two digits तक fix कर रखा है आप ही two digits तक करेंगे तो इतना answer आएगा इसके मकसद के लिए आपने five का बी पार्ट देख लेना है या twelve and two exercises का third का यह पार्ट इसमें मैंने सिर्फ और सिर्फ fix करना ही बता दिया है आपने यह लाजमी देख लेना अब यहां आ जाते है यह बी की value आगए यह कौन सा है पहले था हमने find करने है बी वाइन एक्स पहले हम find कर रहे है ठीक है यह अपने उपर heading देनी है अब यहीं पर a find कर लेते हैं यह होगा sigma y minus sigma x divided by n sigma y है हमारे पास 40 minus b point 64 अब यहां answer भी लिख सकते हैं multiply by sigma x 56 है divided by n जोके 8 है अब यहां हमारे पास वैल्यू आया जाएगी एक ही 40 माइनस अंसर में प्रेस करता हूँ आप पॉइंट 64 भी प्रेस कर सकते हैं प्रेस एंटर यह वैल्यू डिवाइड बाइट यह पॉइंट डबल फाइव उमीद आप लोगों के भी यही आ रहे होगी पॉइंट डबल फाइव अब आजाते हैं हम नेक्स वाइ एक्स ओन वाइ वाली फाइंड करेंगे रीग्रेसिन अब यह वाली तो रीग्रेसन लाइन आ चुकि हमरे पास X one Y फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें तो Bitesh कन लिखने करना पड़ेगा बिय में बाकि सारी बात य बाकिन आपहिसी ही लिखनी ऑ इसमें अब आप y own X लिखनी डिइक्रिशिन Li इंशिन के सिर्फ वूर्स पर दोख ऐसे होते हैं बी एकस्वाइ उतर दूसरा दुच्छ बी उयक्स होते हैं अन सिग्मा एकस्वाइल को फार्मूला श्राइस यथा वहां था वाहां हमने एकस लगा देना ज्या जहां एकस य भाई अब देखें यहां replace करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा यह इदर आजाए दूसरा उदर चला जाए थ्री को मैंने का तब 5 से multiply कर दें या 5 को 3 से answer 15 ही आता है n sigma y square minus sigma y whole square अब यह values यहां put करते हैं regression यह वाले भी लिख लिख लिए पॉइंट डबल 5 प्लस पॉइंट 464 एक्स यह एक regression लाइन आ गही है अब यह हम वैली रिपूट करते हैं वैली हमारे पास n है 8 sigma xy है 364 minus 56 multiply by 40 divided by n जोके 8 है sigma y square 256 है माइनस sigma y जोके 40 है 40 का square अब हमारे पास यह value आ जाए यहां पर क्याल्कुलेटर से क्याल्कुल करने से जहां आज़ें यह ची बड़ा बटन प्रेस करें यह एक मल्टिप्लाइब आज़े 64 minus 56 multiply by 40 प्रेस एंटर यह value आ यह हमारे पास divided प्रेस करेंगे ब्रैकट 8 multiply by 256 माइनस 40 स्क्यार अब रेकट को क्लोज करता हूँ अब प्रेस एंटर करता हूँ यह value आ यह मेरे पास 1.5 उमीर आप लोगों की भी यही आ रहे हो 1.5 और यह वाला जो था यह एक्स ओन वाए है अब इसी तरह हमने एक value find करें when x is on y अब यहां में next page पर आ जाता हूँ यहां पर आ जाएंगे यह की value find करें a xy की यह होगी sigma x-b sigma y divided by n sigma x की value हमरे पस कितनी थे हूँ यहां पीछे से देख लेंगे यह थी sigma x की हमारे पास 40 ने sigma x की थी हमारे पास 56 56 से लिखेंगे 56 minus b b की value है 1.5 जो अभी के आई है हमारे पास sigma y लिखेंगे जो कि मेरे पास 40 है divide by 8 अब यहां a की value आने लगी xy की 56 minus 1.5 multiply by 40 प्रेस एंटर डिवाइड बाइ 8 यहां आपके पास value minus 0.5 मेरे आप लोगों की भी same values आ रहे होंगी अब यहां दूसरी regression regression line में लिख रहा हूं y sorry x on y थी is equal to a minus 0.5 plus 1.5 y ठीक है हमारी दूसरी regression line अब next देखेंगे हैं उसने प्रूब करने को कहा है कि show that the least scaled line जी बाली जों लिख स्केस लाइन है एक y hat दूसरी x hat है y hat है मारे पास यहाद पिछे से देख लेंगे y hat का 0.5 plus 0.64 .55 plus 0.64 x जी बाली मारे पास दूनों regression line लिख स्केस लाइन भी कह सकते हैं क्यां इंटर्सेक्ट करें एक पॉइंट ओफ एक्स बार वाई बार हम कहेंगे विल्कुल regression line हमेशे intersect करते हैं एक्स बार वाई बार ये mcq अक्सर आप लोगों को आ जाता है कि where regression line will intersect यहां आपको different options देएंगे आपने एक्स बार वाई बार एक्स मीन वाई मीन चूज करना है अब यहां आ जाते हैं हमने यह शो करना है कि यह intersect कर रही है एक ही point यह देखिए हम इस तरह से करेंगे एक्स बार पहले वाई बार find कर लेते हैं एक्स बार कितना आ रहा है और वाई बार कितना रहा है एक्स बार और वाई बार find करेंगे एक्स बार होगा हमरे पास sigma x divided by n sigma x हमारे पास था 56 divided by 8 यह आजएगा हमारे पास 7 x बार और इस तरह y बार होगा sigma y divided by n और यह आजएगा y बार 40 था 40 divided by 5 यह आजएगा 8 पर 8 पर डिवाईड करना है न तो आजएगा आपके पास यह 5 अब आपने क्या करना है एक्स बार और y वार यू सेवटेंद फाइगा इनको इन रिक्रेशन लाइज में पूट करना है y बार को but Y, Y की जगा और आज बार को यहाँ key जगा, मैं पूट करके देखते हूं यहां पूट करेंगे X वाली X on Y पर यह आपके पास minus 0.5 plus point 1.5 multiply by X bar Y bar हमारे पास 5 multiply by 5 यह आ रहा है हमारे पास 7 देखें हमने 5 पूट किया 7 अगर 7 पूट करने से 5 आ जाए है यहां हम Y का हैट करेंगे तो हम कहेंगे यह इंटरसेक्ट वाकी करेंगे एक मैंट पर 0.5 plus 0.64 multiply by यहां पूट करेंगे 5 5 नहीं X bar पूट करना है न यहां X bar है 7 multiply by 7 यहार हमरे बस 5 503 आ रहे हैं मतलब 5 ही कह लें क्योंकि यह complete 5 ही आने चाहिए थी हमने पूरी पूरी कैल्कुरेशन तो नहीं न की हमने ट्रू डीजिट तक रखा अगर हम फूल डीजिट फिक्स करने के रखते तो हमरे पास पूरा पूरा अंसर आना था अब हम कहेंगे जी हाँ वाक्या यह शो हो गया जब हमने एक्स बार पूट किया तो य बार की वैल्यू अगे जब य बार पूट किया तो एक्स बार की मतलब यह किसी जगह इंटरसेक्ट कर रही है लाइन और जहां यह इंटरसेक्ट कर रही है वह हमारे पास मेंज है एक्स बार और य बार एक लाइन इदर को जा रही है जहां इंटरसेक्ट करें वह एक्स वाइबार इनका मीड़ है एक्स वाइबार है फिर देखेंट पर गयता है estimate the mean value of y when x is equal to 7, x जब 7 रखा हमारे पास value आगी 7, यह तो होगा हमारे पास clear यह देखें, रखेंगे 5, इसमें x hat में रखेंगे, उसले का when x is equal to 7, यहां पर रखेंगे 7, तो आपके पास 5 answer आजाएगा, 0.55 plus 0.64 multiply by 7, जी आ रहा है हमारे पास 5, ठीक है, और इसी तरह कहता है, next आपने कहता है, can estimate the mean value of x when y is equal to 6, यहां आपने 6 रखेंगे calculate करें, minus 0.5 plus 1.5 multiply by 6, आपका answer कितना आ रहा है, आपने कैसा आया, comment section में जूरू बताना है, यहां रहा है, हमारे बास 8.5 यहां रहा है, ठीक है, आपका क्या answer complete है, आपने comment section में लाजमी बताना है, इसी तरह मिलेंके next video हमें, एक नए lecture के साथ, और यहां दो किजिए x बाहर है, और यहां y लिकना था, y है, तब तक के लिए अपने होस टेक्निकल प्रोफेसर को देजिए इजाज़त, अल्ला ने के मान,